नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका agri udaan के यूट्यूब चैनल पर। आज हम फिर से आपके लिए लेके आए हैं BHU BSc agriculture के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। तो यह जो पेपर है यह सन 2018 का है और यहाँ पर हमने सिर्फ agriculture सेक्शन लिया है। जो agriculture के क्वेश्चन BHU में पूछे जाते हैं वो 50 रहते हैं। तो आज हम आपको यहाँ पे agriculture का संपूर्ण जो है क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे और साथ-साथ में उसके यह हम बताते चलेंगे कि आपको कैसे अपनी तैयारी करनी है और कहाँ-कहाँ से किस किस तरीके से क्वेश्चन आपको पढ़ने हैं। तो जो व्यूअर हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं उनसे हम कहना चाहेंगे कि आप प्लेलिस्ट पे जा करके इससे पहले के भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स देख सकते हैं। इसके साथ साथ में अगर आप BHU, ICAR या UPCATET की तैयारी कर रहे हैं तो उससे रिलेटेड भी आपको काफ़ी अच्छे वीडियो चैनल पे मिल जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आप वीडियो को अंत तक देखना, आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और हम आपको इस पेपर में बहुत अच्छे से समझा देंगे किस तरीके से आपको पढ़ाई करनी है। तो चलिए वीडियो शुरू कर रहे हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक ग्रीष्म मौसम सब्जी है? तो यहाँ पहला ऑप्शन है भिंडी, दूसरा है मटर, फिर है बंधा गोभी, फिर है पात शलजम। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है भिंडी। ठीक है, पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जीन संरचना ए ए वाले एक व्यक्ति को कहते हैं विषमयुग्मज, समयुग्मज, एफ वन या संकर। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा समयुग्मक। ठीक है, होमोजाइगोट जिसको बोलते हैं, ये करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय कृषि विकास योजना की शुरुआत की घोषणा किसने की? नरेंद्र मोदी, इंद्र कुमार गुजराल, अटल बिहारी वाजपेयी या फिर डॉक्टर मनमोहन सिंह। तो देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया है इस टाइप से क्वेश्चन क्या रहते हैं, ये क्वेश्चन agriculture एक्सटेंशन से रिलेटेड रहते हैं। तो आपको हर एक सेट में जितने भी पुराने सेट हैं वहाँ से एक्सटेंशन से एक दो क्वेश्चन उठा उठते रहते हैं। तो आपको क्या कहना है, सभी जितने मान लीजिए योजनाएं हैं या कुछ कृषि से रिलेटेड प्रोजेक्ट हैं तो उनको आप अच्छे से याद कर लेंगे। इसके साथ साथ में और साथ में जैसे आ जाता है कि बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन, तो कि, किस किस जितनी भी बैंक हैं उनके इस्टेब्लिशमेंट ईयर, ठीक है, वो सभी आप देख लेंगे। ये क्वेश्चन आपको तो मिलने ही मिलने हैं, ठीक है, तो ये फिक्स हैं बिल्कुल, तो आप इतना ज़रूर पढ़ लेंगे। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा चौथा, डॉक्टर मनमोहन सिंह। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, गाजर का लाल रंग किसके कारण होता है? कैरोटीन, एंथोसाइनिन, लाइकोपिन या जेंथोफिल। आप देखिए जितनी भी वेजिटेबल्स होती हैं या फल होते हैं उनमें लाल रंग, पीला रंग या जो भी रंग का कारण होता है वो आप सभी एक टेबल के अनुसार पढ़ लीजिए, बुक में मिल जाएगा आपको, ठीक है। और नहीं मिलता है तो आप हमें कमेंट करके लिखना, तो हम उसके लिए वीडियो अलग से बना देंगे, ठीक। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एंथोसाइनिन, दूसरा ऑप्शन। फिर है बैंगन का बीज दर ग्राम प्रति हेक्टेयर क्या है? तो यहाँ पहला है डेढ़ सौ से तीन सौ, फिर है तीन सौ पचहत्तर से पाँच सौ, फिर है पाँच सौ से लेकर के साढ़े सात सौ, फिर है सात सौ से एक हज़ार। तो यहाँ जो बैंगन की बीज दर होगी वो करेक्ट होगी तीन सौ पचहत्तर से पाँच सौ ग्राम, दूसरा ऑप्शन। फिर है गाजर एक अच्छा स्रोत है, तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है लाइकोपिन, फिर है वसा, फिर है कैरोटीन, फिर है प्रोटीन। तो जो गाजर होती है दोस्तों वो विटामिन ए का अच्छा स्रोत होती है जिसमें कैरोटीन बहुत अच्छी पाई जाती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा सी। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी सही नज़र नहीं आ रही तो आप अपनी सेटिंग में जा कर के, वीडियो की सेटिंग में जा कर के क्वालिटी सही कर लें, जिससे आपको वीडियो बिल्कुल क्लीन दिखेगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, टमाटर फल है, बेरी, सोरोसिस, पोपो और कैप्सूल। तो देखिए एक क्वेश्चन चाहे यहाँ हो ICAR, BHU या UPCATET, कहीं ना कहीं आपको फल के जो प्रकार होते हैं उनको आप अच्छे से पढ़ लेना, वहाँ ज़रूर मिलता है, ठीक है। तो ये आपको पोमोलॉजी में मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो आप मेरे प्लेलिस्ट पे जा कर के आप पोमोलॉजी में देख लीजिए वीडियो, वहाँ सभी फल के प्रकार मैंने पढ़ाए हैं, तो आपको वहाँ पे अच्छे से इसका सब कुछ सोल्यूशन मिल जाएगा, कौन किस प्रकार का होता है। पहला है बेरी, सोरोसिस, पेपो और कैप्सूल। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा टमाटर, ये हो जाएगा बेरी। और इसको मैंने बहुत अच्छे से समझाया, आप समझ जाएंगे वहाँ पे। यह भारत में एफपीओ जिसको बोलते हैं फलों का उत्पाद आदेश लागू हुआ, फूड प्रोडक्ट आर्डर कब लागू हुआ था? तो पहला ऑप्शन है उन्नीस सौ पचपन, फिर है उन्नीस सौ पचास, फिर है उन्नीस सौ पैंतालीस, फिर है उन्नीस सौ उनसठ। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एफ पी ओ, वो हो जाएगा उन्नीस सौ पचास। अब देखिए ये एक्सटेंशन से ही रिलेटेड क्वेश्चन है, या फिर मान लीजिए कोई जैसे प्रो, प्रोजेक्ट लॉन्च होते हैं उस तरीके से हैं। अगला क्वेश्चन है अंगूर की उच्चतम उत्पादकता है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन है इटली में, भारत में, संयुक्त राज्य अमेरिका में और चीन में। तो देखिए ये जो क्वेश्चन कह रहा है तो यहाँ पे उत्पादकता की बात कर रहा है। उत्पादकता का मतलब ये होता है कि एक हेक्टेयर में किस देश में सबसे ज़्यादा अंगूर अगर खेती की जा रही है तो सबसे ज़्यादा किसके पास उत्पादन हो रहा है, एक हेक्टेयर में तुलना की जाती है। उत्पादकता की हमेशा एक हेक्टेयर में तुलना की जाती है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा उत्पादकता है भारत की। तो यहाँ करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो भारत हो जाएगा। लेकिन अगर उत्पादन की बात की जाए तो चीन नंबर वन पे है, ठीक है। फर्स्ट कौन है? चीन। अंगूर के उत्पादन में नंबर वन पे चीन है प्रेजेंट टाइम।
अगला क्वेश्चन है, पाउडरी मिल्ड्यू बीमारी का कारण होता है, जैसे बैक्टीरिया, कवक, वायरस, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा कवक, सेकंड ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है, फूलगोभी में हुपटेल का कारण है बोरान की अधिकता, बोरान की कमी, मोलिब्डेनम की अधिकता, मोलिब्डेनम की कमी। देखिए फूलगोभी से भी क्वेश्चन बहुत उठते हैं, तो इसके जितने दैहिक विकार हैं मान लीजिए वो आप सभी पढ़ लीजिए और इसको अच्छे से मतलब इस क्राप को अच्छे से आप पढ़ लेंगे, ठीक है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है मोलिब्डेनम की कमी से। हुपटेल जो हो जाता है वो मोलिब्डेनम की कमी से हो जाता है, आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा, ठीक है। अगला है, आलू का मुख्यतः प्रवर्धन होता है किसके द्वारा होता है? कंद, घनकंद, बीज और सेट्स। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कंद, ठीक है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। फिर अब भारत का राष्ट्रीय फल है। अब आपसे हम कहना चाहेंगे कि ये जो आम है इसको आप बहुत अच्छे से पढ़ लें। कुछ मेन मेन जो चीज़ें हैं आप उनको पढ़ लेंगे तो BHU में वहीं से ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। जैसे अब यहाँ फलों में हमने बताया था आपको आम है, केला है, पपीता भी पढ़ लीजिए, ठीक है, और ये सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। अमरूद भी पढ़ लीजिए, वहाँ से भी क्वेश्चन उठ जाते हैं। और जितना भी क्लासिफिकेशन ऑफ फ्रूट है वहाँ से अच्छे से रीड कर लीजिए, तो वहाँ से भी क्वेश्चन आ जाते हैं। तो भारत का राष्ट्रीय फल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आम, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। सूक्ष्म तत्व का उदाहरण है। देखिए मैंने पिछले भी वीडियो में बताया था, यहाँ भी बता रहा हूँ मैं कि जितने भी पोषक तत्व हैं उसका जो भी सेम क्लासिफिकेशन है उसको अच्छे से पढ़ लीजिए कि कौन-कौन से मान लीजिए नेचुरल होते हैं, इसके साथ साथ में माइक्रो माइक्रो आ जाते हैं, प्राथमिक द्वितीयक आ जाते हैं, तो ये सभी पढ़ लीजिए। इसके साथ साथ में इनकी कमी से होने वाले लक्षण जो भी रहते हैं या रोग कौन से पौधों में हो जाते हैं, यहाँ से हर एक पेपर में आपको एक दो क्वेश्चन ज़रूर मिल जाएंगे। तो यहाँ कह रहा है सूक्ष्म तत्व का एक उदाहरण है मैग्नीशियम, तांबा, कैल्शियम और गंधक। देखिए कैल्शियम, मैग्नीशियम और गंधक, ठीक है, ये कैसे होते हैं, द्वितीयक होते हैं। और ये जो तांबा है ये होता है सूक्ष्म। सूक्ष्म मतलब ये माइक्रो है, और ये कैल्शियम, मैग्नीशियम और गंधक जो होते हैं ये माइक्रो होते हैं, जिसको वृहत बोलते हैं, ठीक है। यहाँ सूक्ष्म पूछा गया है, अगर हिंदी में पूछेगा तो वृहत बोलते हैं उसको, ठीक। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर तांबा हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में पपीता का सबसे बड़ा उत्पादक है। तो मतलब पूछ रहा है कि भारत में सबसे ज़्यादा पपीता कहाँ उत्पादन होता है, तो पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश, ठीक है।
ये आपका आंसर है तीसरा। चलिए अगला क्वेश्चन है, आम का व्यापारिक प्रवर्धन होता है। देखिए अभी जस्ट ऊपर क्वेश्चन पूछा गया, यहाँ भी पूछा गया, तो मैंने बताया ना कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनको आपको पढ़ के रखना है। तो यहाँ पहला है जैसे इनार्चिंग, फिर है कटिंग, फिर है लेयरिंग, फिर है विनियर ग्राफ्टिंग। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा, आम में क्या होता है, प्रवर्धन की विधि जो होती है विनियर ग्राफ्टिंग होती है, ठीक है। तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा चौथा, ठीक। अगला है bunchy top is disease of. देखिए मैंने अभी जस्ट बताया था बंची टॉप है, पूछा गया है। अब जैसे ऑप्शन में दे रखा है आलू का, आम का, केला का, टमाटर का, ठीक है। तो बंची टॉप जो है वो संबंधित है केला से। किससे संबंधित है? केला से। और हमने जस्ट अभी बताया आपको कि केला जो फल है, आम है, इनको अच्छे से आप पढ़ लीजिए, तीन चार मैंने नाम लिए हैं, ठीक है। फिर है जापानीज वाइट एक किस्म है टमाटर की, भिंडी की, मूली की, बैंगन की। तो यहाँ जो जापानीज वाइट होती है दोस्तों मूली की होती है, ठीक है, किसकी? मूली की। अगला क्वेश्चन है richest source of vitamin C. तो आप क्या करेंगे, जितनी भी विटामिन्स हैं और इसके साथ साथ में खनिज होते हैं, जैसे कैल्शियम हो जाता है, फास्फोरस है, हाँ, फैट है, ये सब चीज़ें जितनी भी आ जाती हैं इनको भी आप अच्छे से पढ़ लेंगे, किसमें कितना ज़्यादा पाया जाता है, कौन फल इसका मतलब धनी स्रोत होता है। तो अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप हमारे प्ले लिस्ट पे जाएं और पोमोलॉजी का वीडियो थर्ड देखें, वहाँ से आपको ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये हो जाएगा, देख लीजिए आंवला हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए विटामिन सी की सर्वाधिक अधिकता पाई जाती है तो फिर आंवला में। अगला क्वेश्चन है, गिर एक प्रसिद्ध नस्ल है भैंस की, गाय की, बकरी की, भेड़ की। तो जो गिर होती है वो होती है गाय की नस्ल, और यह जो गाय की नस्ल होती है भारतीय गाय की दुधारू नस्ल होती है गिर, ठीक है। इसके साथ साथ में अगला क्वेश्चन है भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान। तो जितने भी इंस्टीट्यूट वगैरह होते हैं तो उनको आप अच्छे से लर्न कर लेंगे, एक क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। तो यहाँ पहला ऑप्शन है लखनऊ, फिर है बरेली, वाराणसी और बेंगलुरु। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लखनऊ, पहला ऑप्शन। फिर है ट्रिटिकेल एक क्रॉस है। अब देखिए हमने बताया था पिछले वीडियो में, आज यहाँ भी बता देना, जैसे मान लीजिए धान, गेहूँ, मक्का, कपास, आलू, ठीक है, और क्या इधर पढ़ लीजिए सोयाबीन, मूंगफली, ठीक है। तो ये सब ऐसे चीज़ें हैं, तंबाकू भी पढ़ लीजिए। जो मेन मेन क्रॉप्स हैं आप इनको अच्छे से पढ़ लेंगे तो सभी क्वेश्चन ज़्यादातर यहीं से आते हैं। हमने जो बताया है आप इसको अच्छे से पढ़ लेंगे। तो यहाँ पूछा जा रहा है टिटकेल, तो टिटकेल जो क्रॉस होता है गेहूं और राई का होता है, तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला, ठीक है।
अगला है, भारतवर्ष में बौनी किस्मों के गेहूं का आगमन किस वर्ष में हुआ? ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट किया गया, आप देखेंगे सारे पेपर सॉल्व करेंगे तो कम से कम चार पाँच बार आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो हम ये आपसे कहना चाहेंगे कि जितने भी पेपर हैं आप उनको अच्छे से पढ़ लीजिए और पढ़ते वक्त ये काम करिए कि जितने क्वेश्चन आपको नहीं आते हैं उनको कहीं पे नोट कर लीजिए और उनको आराम से रट लीजिए, जिससे क्या होगा कि जब आप पेपर देने जाएंगे तो जो आते हैं वो तो आते ही हैं, ये जो टफ टाइप के क्वेश्चन हैं ये आपको आ जाएंगे, तो आपका पेपर अच्छा हो जाएगा। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है उन्नीस सौ तिरसठ। हम आपको बीच-बीच में बताते चलते हैं तो आप इसके लिए कभी परेशान ना हो, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपको अनुभव देती हैं, ठीक है। और ये ज़्यादा टाइम का वीडियो नहीं होता है, मान लीजिए बीस पच्चीस मिनट में अगर आपको पचास क्वेश्चन क्लियर हो रहे हैं और उनमें जो कन्फ्यूजन है वो आपको क्लियर हो जा रहा है तो इसमें कोई बुराई नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि एक हार्स पावर, जिसको अश्वशक्ति बोलते हैं, बराबर होता है सात सौ चालीस वाट, छः सौ चौहत्तर वाट, सात सौ चौंसठ वाट और सात सौ छियालीस वाट। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सात सौ छियालीस वाट, ठीक है। और डीएपी में पोटास की कितनी मात्रा होती है? बीस प्रतिशत, अठारह प्रतिशत, जीरो प्रतिशत और तीस प्रतिशत। तो जितने भी उर्वरक हैं उनमें कौन से पोषक तत्व कितनी मात्रा पाई जाती है आप इसको भी रीड कर लेंगे। हर एक एग्जाम में आपको एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन ऐसे मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो डीएपी में पूछा गया वहाँ पे पोटास जो होती है वो जीरो परसेंट होती है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर है विश्व में फलों और सब्जियों में भारत का कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो विश्व और सब्जी दोनों में भारत का स्थान जो है वो दूसरा है और जो प्रथम है वो है चीन, ठीक है। अगर बात करता है कि विश्व में फल और सब्जी उत्पादन में प्रथम देश कौन सा है तो चीन है और दूसरा भारत है। तो इसका आंसर जो होगा वो दूसरा यहाँ भारत। फिर है रानीखेत रोग का संबंध है, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो यहाँ पे देखेंगे पहला ऑप्शन है गाय से, भैंस से, भेड़ से और मुर्गी से। तो रानीखेत जो बीमारी होती है एक मुर्गी की बीमारी है, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर बिना मिट्टी के पौधे को उगाना क्या कहलाता है? हाइड्रोपोनिक्स, हाइड्रोस्टेटिक्स, फिर है हाइड्रोनोमिक्स, फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है हाइड्रोपोनिक्स, पहला ऑप्शन। अगला है भेड़ के सॉरी भूमि के एक टुकड़े पर केवल एक ही फसल को बार बार उगाना कहलाता है। मतलब इसमें क्या होता है कि एक कोई हम खेत ले लेते हैं जो निश्चित रहता है और उसी में किसी एक ही फसल को कई बार में उगाना तो क्या कहलाता है? एकल सस्यन, मिश्रित सस्यन या अंतरा फसल सस्यन या अनुक्रमिक सस्यन। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो पहला हो जाएगा एकल सस्यन, ठीक है। और इसको यहाँ पे देखेंगे, इसको इंग्लिश में बोलते हैं मोनोक्रॉपिंग, ठीक।
फिर है गेहूं में कैनाल बंड का कारण होता है, तो नेवोसिया इंडिका, टिलेसिया होरिड, यूरोसिस्टिस ट्रिटिसी, फिर है अस्टिलेगो ट्रिटिसी। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एक ही पौधे पर नर और मादा फूलों का उत्पादन करने वाला पौधा कहलाता है। देखिए जब पूछ रहा है एक ही पौधे पर नर और मादा फूलों का उत्पादन जो होता है, अगर देखिए नर भाग अलग है मादा भाग अलग है तो वो जो होता है उभयलिंगी होता है। यहाँ पे पहला ऑप्शन सॉरी दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा मोनोसियस। फिर है इडेफोलॉजी is the study of, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और इसको समझने की ज़रूरत है, आप समझ जाएंगे दो क्वेश्चन यहाँ पे तो आप हमेशा कर लेंगे। इडेफोलॉजी पूछ रहा है किसका अध्ययन है, मृदा विकास का, पौधों और भूमि के मध्य संबंध का, चट्टान का, फलों एवं सब्जियों का। तो यहाँ जो इसका करेक्ट आंसर है वो है पौधों और भूमि के मध्य संबंध का। लेकिन आप ध्यान रखेंगे जब भी इस इडेफोलॉजी की बात करता है या पेडोलॉजी की बात करता है, जब पेडोलॉजी की बात करता है तो उसमें केवल भूमि से संबंधित क्वेश्चन आएगा। भूमि की जैसे उत्पत्ति हो गई, भूमि का वर्गीकरण हो गया, ठीक है, इस तरीके से भूमि पूरा कंफर्म होगा कि टोटल टोटल सॉइल से रिलेटेड होगा, भूमि सॉइल की उत्पत्ति कैसे हुई, उसका वर्गीकरण किस तरीके से हुआ, ये सब। और जब भी इडेफोलॉजी की बात करेगा तो इडेफोलॉजी में आप दो चीज़ें ध्यान रखेंगे, एक तो प्लांट हो जाते हैं प्लस सॉइल, मतलब प्लांट जो भी पौधे होते हैं उनमें जैसे पोषक तत्व है, उनकी वृद्धि कैसे क्या हो रही है, इन सब का प्लस सॉइल का कंबाइंड अध्ययन जो होता है इडेफोलॉजी के अंतर्गत आता है। तो ये दो टर्म हमने आपको बताए, याद रखना, आपको हमेशा काम आएंगे। और अगर आपको कहीं समस्या हो रही तो आप सॉइल साइंस के प्लेलिस्ट पे जाएंगे, वहाँ पे आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। फिर है आम की बीज रहित प्रजाति है अल्फांसो, अर्का अनमोल, नीलम और सिंध। देखिए इस पेपर में आम से कम से कम तीन क्वेश्चन हो चुके हैं, तीन या चार। तो हमने कहा आम बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आम को अच्छे से आप पढ़ लेंगे, एक एक पॉइंट आम का आम का पढ़ लीजिए। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है सिंधु। फिर है गन्ना का उत्पत्ति स्थान है भारत, ब्राज़ील, चीन, अफ्रीका। जो गन्ना का उत्पत्ति स्थान है वो है भारत, पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है केजानस केजान वैज्ञानिक नाम है गाजर का, कपास का, गेहूं का, अरहर का। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो अरहर का हो जाएगा। अगला जीन बना होता है लिपिड का, प्रोटीन का, डीएनए का, आरएनए का। जो जीन बने होते हैं वो बने होते हैं डीएनए के, तो यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा तीसरा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक कीटनाशक खपत करने वाली फसल है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और अगर आपको वीट साइंस में समस्या हो रही है तो आप प्ले लिस्ट पे जाकर के वीट साइंस पढ़ सकते हैं, मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, आपका एक एक क्वेश्चन वहाँ से क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे पूछ रहा है किस फसल के लिए, तो देखिए कपास, मक्का, गेहूँ, अरहर, जो कीटनाशक खपत सबसे ज़्यादा होती है वो होती है कपास पे, ठीक है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला है, केल्विन चक्र को जाना जाता है, केल्विन जो साइकिल होती है उसे और किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ देखेंगे पहला ऑप्शन है सी थ्री, सी फोर, फिर है फिर है हैच स्लैक चक्र, फिर है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी थ्री, पहला ऑप्शन। फिर है फास्फोरस आवश्यक होता है, देखिए मैंने पोषक तत्व तो बताया, यहाँ पे ये दूसरा क्वेश्चन। तो शाखा वृद्धि के लिए, जड़ विकास के लिए, जीवाणु विकास के लिए, कवक विकास के लिए। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका जड़ विकास के लिए, ठीक है। फास्फोरस जो होता है सबसे ज़्यादा जड़ विकास के लिए मतलब मजबूती देता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा दूसरा। देखिए वीडियो को लास्ट तक देखने से यही फ़ायदा है कि हम कुछ ऐसी चीज़ें आपको बीच बीच में बताते चलते हैं या टोकते चलते हैं कि आपका दिमाग वहाँ ज़रूर जाएगा। अगर हम आपको बार बार कह रहे हैं कि इसको पढ़ लीजिए, इसको पढ़ लीजिए, तो आपको उससे बेनिफिट होगा। और आप कोशिश करें कि अगर हम आपको बोल रहे हैं तो आप ऐसा करें जिससे आपका रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। फिर है मृदा में पोषक तत्वों के स्तर को बढ़ाने के लिए सबसे उपयुक्त फसल है। देखिए ये भी उसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। जैसे धान गेहूँ, मक्का गेहूँ, फिर है धान मक्का, फिर है मूंगफली गेहूँ। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि जो सॉइल होती है उसमें पोषक तत्व को मेंटेन रखने के लिए हमें क्या करना होता है कि एक बार कोई अदर फसल लेते हैं, फिर कोई अदर लेते हैं। ये क्यों करते हैं? जिससे कि कभी मान लीजिए दलहनी फसल बो दिए तो जो वातावरण की नाइट्रोजन है वो स्थिर कर लेते हैं। इससे क्या होता है, भूमि में पोषक तत्व मेंटेन रहते हैं। तो इसीलिए ये सब प्रोसेस की जाती है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, एक बार मूंगफली फिर गेहूँ बोएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन है, फलों को पकाने के लिए प्रयोग किए जाने वाला पौध नियामक है। ये पिछले भी पेपर्स में कई बार पूछा गया है और सन 2017 में भी पूछा गया है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा, पहला देखिए एब्सिसिक एसिड, फिर है ग्लाइफोसेट, फिर है नेफ्थलीन एसिड, एसिटिक एसिड, फिर है यहाँ पे एथिलीन। तो यहाँ करेक्ट आंसर जो हो जाएगा एथिलीन हो जाएगा, चौथा ऑप्शन। फिर है ट्राइसेम, ट्राइसेम की बात कर रहा है टी आर वाई, ठीक है, एस ई एम, किस वर्ष में प्रारंभ हुआ। देखिए मैंने बताया ना कि आप जितने भी इंस्टीट्यूट हैं या फिर एक्सटेंशन से रिलेटेड क्वेश्चन है आप उनको पढ़ लीजिए। तो यहाँ पे देखिए तीसरा तक क्वेश्चन है, तो आपको अगर हम बता रहे हैं आप ऐसा करेंगे तो आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। पहला है उन्नीस सौ नवासी।
फिर है उन्नीस सौ अठहत्तर, फिर उन्नीस सौ बयासी, फिर है उन्नीस सौ उन्यासी। ठीक, तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ उन्यासी हो जाएगा, चौथा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है डेपोक जो होती है, depok method of crop raising is associated with, मतलब कह रहा है डी ए पी ओ जी जो है डेपोक फसल उगाने की पद्धति का संबंध किससे है? अंतःसस्य कर्षण क्रियाएं, पौधशाला उगाना, बीज क्यारी तैयार तैयारी या इनमें से कोई नहीं। तो ये हो जाएगा नर्सरी रेजिंग के लिए, जो धान की पौध तैयार की जाती है, धान की नर्सरी तैयार की जाती है, उसी की एक डेपोक विधि होती है। अब देखिए धान से क्वेश्चन पूछा गया है ये। अगला है जेली है अर्धपारदर्शी, गैर पारदर्शी, पारदर्शी या सभी। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पारदर्शी। ठीक है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर है ट्रैक्टर विशेष रूप से बने होते हैं जुताई कार्य के लिए, कर्षण ढुलाई कार्य के लिए, फिर है वाहन कार्य के लिए, फिर निश्चल कार्य के लिए। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, मुख्य रूप से ट्रैक्टर का जो प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है जुताई कार्य के लिए। ठीक है, तो पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। फिर डिबलर का प्रयोग किया जाता है जुताई के लिए, बीज की बुआई के लिए, मृदा समतलीकरण के लिए, अंतःसस्य कर्षण के लिए। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा बीज की बुआई के लिए। तो यहाँ दूसरा ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है डिस्क हल के झुकाव का कोण होता है। देखिए पहला ऑप्शन है दस से पंद्रह डिग्री, फिर पंद्रह से पच्चीस, फिर साठ से सत्तर, फिर पैंतालीस से पचपन। आप जो इसका इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो बी सही हो जाएगा, पंद्रह से पच्चीस करेक्ट आंसर हो जाएगा। लेकिन इसका जो करेक्ट होता है एंगल वो होता है बयालीस से लेकर के पैंतालीस डिग्री के बीच। ठीक है, बयालीस से लेकर के पैंतालीस डिग्री के बीच आप ध्यान रखेंगे, हम बार बार बता रहे हैं। और ये सन दो हज़ार सत्रह में भी क्वेश्चन पूछा गया है, तो आप इसको बयालीस से पैंतालीस ही याद रखेंगे, इसका करेक्ट आंसर होता है। लेकिन अब देखिए यहाँ पे पैंतालीस से ज़्यादा जा नहीं सकते हैं, ये साठ बहुत ज़्यादा हो जाएगा, ये बहुत कम हो जाता है, तो इसके अकॉर्डिंग हमने यहाँ पे पंद्रह से पच्चीस लिया है, आप परेशान नहीं होंगे इसके लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन करा who discover the control of Khaira disease of rice, मतलब धान के खैरा रोग के नियंत्रण की खोज किसने की? तो डॉक्टर वाई एल नेने, डॉक्टर अमेरिका, ये हैं कौन, अमेरिका सिंह, फिर है डॉक्टर पी के चक्रवर्ती, फिर है एस सी दुबे। तो यहाँ जो इसका करेक्ट आंसर है वो पहला हो जाएगा डॉक्टर वाई एल नेने। ठीक है, अगर आपको इसका दोस्तों इस पेपर का प्रिंट सही नहीं है, आप अपने वीडियो की क्वालिटी सही कर लें तो आपको थोड़ा सा अच्छा दिख जाएगा, और हमारी बातों पे आप ध्यान दें। ठीक, चलिए अगला क्वेश्चन है, Which of the following is family of mango, ठीक है, तो यहाँ कह रहा निम्न में से आम किस परिवार का है? सोलेनेसी, एनाकार्डियेसी, फिर है कैरिकेसी, फिर है रूटेसी। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा एनाकार्डियेसी, दूसरा ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है atrazine is a type of, मतलब एट्राजिन किसके लिए यहाँ यूज हो रहा है? तो पादप वृद्धि नियामक, खरपतवार नाशक, कीटनाशक, इनमें से कोई नहीं। देखिए यहाँ पे भी वीड साइंस से रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आप क्या करेंगे, वीड साइंस पढ़ लेंगे। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप प्लेलिस्ट पे जा कर के वहाँ से देख सकते हैं, हमने बहुत अच्छे से पढ़ाया है। तो यहाँ पे जो है एट्राजिन जो है ये किसके लिए प्रयोग की जा रही है? खरपतवार नाशी के लिए, ठीक है। तो ये थे पूरे पचास क्वेश्चन जो कि BHU में पूछे गए हैं सन दो हज़ार अठारह सेट में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो अपने सभी दोस्तों तक शेयर करें। मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जितना ज़्यादा हो सके आप दोस्तों शेयर कर दें इस वीडियो को। और अगर कोई समस्या आती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम उसका पूरा सोल्यूशन करने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ में आप चैनल पर ज़रूर विजिट करें, वहाँ आपको काफ़ी अच्छे क्वेश्चन मिल जाएंगे। तो चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।